सो गाइस, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। सो गाइस, मेरा नाम है मनीष सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल Digital Manjit. और आज की इस वीडियो के अंदर हम जो है अपने Photoshop कोर्स के अंदर और आगे बढ़ने वाले हैं। और आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं smart object के बारे में सब कुछ। जो भी हम smart object के साथ में गलतियां करते हैं, मेनली जो बहुत बेसिक गलतियां होती हैं, वो सारी चीज़ें आज की इस वीडियो के अंदर कवर करने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की ये वीडियो। सो स्टार्ट करते हैं। तो पहले तो हमने लास्ट वीडियो के अंदर देख लिया था कि smart object होता क्या है। अब इसके बारे में अगर अपन थोड़ा सा और डिटेल में जाने तो फिर लेट्स से अगर जैसे आप हमारे पास में एक इसकी मैं कॉपी बना लेता हूँ कंट्रोल जे, और इसको मैं कर लेता हूँ रास्टराइज ताकि एक रास्टर इमेज बन जाए। अभी अगर मैं इस पर कलर करने की कोशिश करूँ तो हम क्या करते हैं, देखो रास्टर इमेजेस पे क्या कर देते हैं, कई बार गलतियाँ हम ये कर देते हैं कि यहाँ पे हमें को पेंट करना है, कोई बात नहीं, सेम लेयर सेलेक्ट की, उसी के ऊपर कलर कर दिया, लेकिन इन फ्यूचर बाद में अपने को अगर ये कलर हटाना है तो अपन नहीं हटा सकते, बिकॉज ये एक रास्टर इमेज के ऊपर है, है ना। आप कंट्रोल जेड करके अंडू करके कर सकते हो, बट अगर जो है आप कुछ आपने कर दिया फिर उसके आगे कुछ अलग से स्टेप्स कर दिए, उसके बाद कंट्रोल जेड करोगे तो हो सकता है कि आपके पास में इस रिजल्ट्स ना आ पाए, राइट। सो ये आपको बिल्कुल गलती नहीं करनी है। ओके, अभी देखिए ये हमारे पास में एक सिंपल रास्टर इमेज है, इसमें मैंने कलर करना है, मैं कर सकता हूँ। वेयर एज अगर मैं इसको smart object बना दूँ और अब अगर मैं इस पर कलर करने की ट्राई करूँ तो हमारे पास में एक नो साइन बन के आ जाता है। इस पर क्लिक करता हूँ तो हमारे पास में एक मैसेज आ जाता है कि ये रास्टराइज हो सकता है। सो ये जो चीज़ होती है ना, अब बहुत लोग यहाँ पे क्या गलती करते हैं कि अगर आपको ये नहीं पता है ना कि यहाँ पे क्लिक करते से ये मैसेज क्यों आता है, तो फिर आप ये यूज़ नहीं कर सकते। क्लिक करने पे मैसेज आता है कि अगर आप क्लिक करते हो और फिर आपके पास में अगर आप ये ड्रैग करते हो तो यहाँ पर आपका जो smart object वो रास्टराइज हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो यहाँ पे अपने को ये चीज़ नहीं करनी है। कलर करना है कर सकते हो, सेम लेयर पे करना है कर सकते हो। कैसे, अभी देखिए smart object मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था कि smart object क्या करता है, एक अलग से जो है एक पूरी फाइल क्रिएट करके रखता है, उसका जो डेटा है उस इमेज का वो स्टोर करा के रखता है, फिर जैसे ही आप स्केल करते हो तो वो उस हिसाब से उसका डेटा यूज़ करता है, ठीक है। अब सेम चीज़ अगर हम उस डेटा के अंदर जाना चाहें, उस जो हमारा Photoshop है उसके अंदर जो जहाँ पे इसने अपना डेटा स्टोर करके रखा है उसके अंदर जाएँ तो हम इसको एडिट कर सकते हैं। कैसे, हमें सिर्फ इस पर जो है जो smart object का जो थंबनेल है इस पर डबल क्लिक करना है। अभी देखिए कुछ हुआ नहीं है, बस अगर आप देखें तो हमारे पास में ये एक अलग फाइल है पूरी, एक ये सी ये एक अलग फाइल है और ये एक अलग फाइल बन चुकी है, ठीक है। अब दोनों में फ़र्क इतना है, ये एक डेटा फाइल है जहाँ से हम डेटा उठा रही है जो Photoshop यहाँ पर, और जो भी जैसे अब यहाँ पे मैंने कुछ चेंजेस कर दिए इस लेयर के अंदर तो वो चीज़ हमको यहाँ पे भी शो हो जाएगी। कैसे, अभी देखिए यहाँ पे गया, यहाँ पे एक लेयर है, मैं अब यहाँ पे एक अलग लेयर बना रहा हूँ, सेम लेयर पे बिल्कुल क्रिएट नहीं करने वाला, एक अलग लेयर क्रिएट कर दी। यहाँ पे मैंने कलर कर दिया, ठीक है, कंट्रोल एस करेंगे सेव हो जाएगी। वापस जाओगे यहाँ पे, अब देखिए यहाँ पे मैंने दो लेयर्स है, यहाँ पे सिर्फ एक ही लेयर है, राइट। सो ये वो वाली लेयर है जो हमने जो है पहले स्टार्टिंग में जो हम देख रहे हैं, ठीक है। अब देखिए है वो सेम लेयर पे ही, लेकिन अगर हम चाहें अब एडिट करना है तो हम एडिट कर सकते हैं। रास्टर इमेजेस पे एडिट नहीं किया जा सकता, इसके ऊपर कुछ नहीं करना है। जैसे अब इसको मैं बंद भी कर दूं, कुछ नहीं करना, डबल क्लिक करोगे ये सेम डेटा मिल गया आपको, डेटा ये बंद कर दिया आपको, डेटा सेव कर दिया, चलो जी आपके पास में यहाँ पे सारे का सारा चीज़ अपडेट हो गई है। तो ये मैसेज बेसिकली इसी के लिए आता है कि अगर आप smart object के ऊपर कुछ भी करने की कोशिश करोगे नहीं होगा, बट अगर आपको उसको करना ही एडिट तो आप जो है सिंपली इस पर डबल क्लिक करें, एक नई फाइल पे जाएं जिसके जो डेटा फाइल है, यहाँ पर आप जो भी चेंजेस करेंगे वो वहाँ पे ऑटोमेटिकली सेव हो जाएंगे। सो ये एक तरीका है smart object को यूज़ करने का। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा। ये सबसे बिगेस्ट मिस्टेक होती है जो बहुत सारे लोग जो करते हैं कि वो smart object को भी रास्टर करके फिर उसी को यूज़ करते हैं। Don't do that. आप उसी की डेटा फाइल के अंदर जाओ, वहाँ पे चेंजेस कर दो और उसके बाद में आप जैसा भी यूज़ करना चाहो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। चलिए तो फिर मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में। आई होप कि आपको वीडियो अच्छी लगी, अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।